एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा लोग पूछते हैं कि मैंने DAX सीखना है, यानी कि DAX यानी कि data analysis expression सीखना है, तो Pre-requisite क्या हैं, मुझे क्या आना चाहिए, मेरे पास क्या होना चाहिए और मैं किस किस चीज़ को सीख के DAX को मास्टर कर सकता हूँ। ख़ासतौर पे मुझे प्रीलिमिनरी कौन कौन सी चीज़ों का पता होना ज़रूरी है। ये रही जी आपके सामने डिटेल। DAX के Pre-requisite में सबसे पहले ये है कि this is similar to formula used in Excel. ठीक है, formulas मैंने urdu hindi लुग़त से ले लिया, लेकिन असल में इसे फार्मूले बोलते हैं। सिमिलर टू वो फार्मूले जो आप यूज़ करते हैं माइक्रोसॉफ्ट Excel के अंदर, ये उसी तरीके से, लेकिन एक थोड़ा सा स्टेप अहेड है। You should know about add-ins. आपको एड-इन्स का पता होना चाहिए when you are working on DAX। क्यों? क्योंकि जब आप Excel के अंदर कोई भी एड-इन को इंस्टॉल करते हैं तो एड-इन्स को इंस्टॉल करते वक्त आपके पास एक पावर पिवट की एड-इन को कैसे इनेबल करना है, कैसे डिसेबल करना है, कहाँ पे जाके एड-इन्स पड़ी हुई हैं, ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए जो मैंने पिछले लेक्चर में सिखा दी हैं, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। You can actually see those lectures from there. फिर आपके पास बेसिक्स आपको पता होनी चाहिए कि Expression या फार्मूला कैसे लिखा जाता है, ठीक है, या कॉलम्स या वेरिएबल्स को आप किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, ये आपको थोड़ी सी बेसिक्स पता होना चाहिए। और इन इस बेसिक्स को सीखने के लिए आपको जो जो चीज़ें पता होनी चाहिए उसके बारे में मैंने पहले भी बताया था, लेकिन दोबारा से अर्ज़ कर दूं कि आपको फार्मूला लिखना आना चाहिए, आपको Excel के अंदर बेसिक चीज़ों को यूज़ करने आना चाहिए, एंड आपको वो चीज़ें आनी चाहिए जो DAX के अंदर बहुत ज़रूरी हैं। कौन कौन सी हैं वो चीज़ें मैं भी आपके सामने रखता हूँ। ये स्क्रीन आप देख सकते हैं, आपके सामने यहाँ पे एक मैंने Excel की वर्कशीट ओपन की है। कोई भी आप Excel की वर्कशीट ओपन कर लें या वर्कबुक ओपन कर लें, फाइल पे आपने जाना है। जाने के बाद यहाँ पे अगर चेक करें तो ऑप्शंस में जाने के बाद आपके पास एड-इन्स आ जाती हैं। ये एड-इन्स का बटन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अगर मैं थोड़ा सा जूम इन करूँ इसे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे पास एड-इन्स पड़ी हुई हैं। ठीक है, मैं गो पे जाता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास एनालिसिस टूल पैक की एड-इन है एंड बाकी एड-इन्स है जो हमने पिछले लेक्चर्स में देखी थी। इसके अलावा अगर आप इसी पे फाइल पे क्लिक करें, नीचे चले जाएं जनाबे वाला ऑप्शंस पे और ये एड-इन्स पे आ जाए। एड-इन्स पे आने के बाद यहाँ से कॉम एड-इन्स पे जाके गो पे क्लिक करना है and then you have to actually click this Power Pivot for Excel and Microsoft Power Map for Excel. इसमें से पावर पिवट फॉर Excel जो है इसे आपने एक्टिवेट कर लेना है, ये वाली एड-इन को। ये टोटली फ्री में अवेलेबल है अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 365 इंस्टॉल्ड है। अगर नहीं है then you need to install Microsoft Office 365 and then this add in will be available there. मैं इसको ओके करता हूँ। ये एड इन का पता होना आपको ज़रूरी है। इसके अलावा कोई भी डेटा अगर आपके पास आता है, से फॉर एग्जांपल अगर मैं अपना कोई जो है वो पुराना डेटा यहाँ से उठाता हूँ, जैसे ये हमारे पास एक डेटा था, मैं इसको करता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे पेस्ट कर लेता हूँ, से for example not not like that. मैं दोबारा से वापस जाता हूँ, टाइटैनिक का डेटा था जी हमारे पास, यहाँ तक डेटा था, इसे मैंने कॉपी किया। कॉपी करने के बाद मैं Excel की दूसरी शीट में गया, यहाँ पे इसे पेस्ट कर लिया and I was talking about this thing. So ये आपके पास अगर कोई भी डेटा सेट है तो आपको पता होना चाहिए कि डेटा को अगर मैंने कॉलम वाइज कोई एनालिसिस करना है तो कैसे करना है, रो वाइज करना है तो कैसे करना है। तो इसका बेस्ट फार्मूला है कि इसी डेटा पे आके कंट्रोल प्लस टी दबाएं, टी फॉर टेबल, ओके कर दें, ये टेबुलेटेड फॉर्म में आ गया। आप control plus Q, Q for queen दबाएंगे तो आपके सामने ये क्विक एनालिसिस की बार ओपन हो जाएगी, कंट्रोल क्यू। और ये क्विक एनालिसिस के टोटल्स में जाके आप देखें कि ये आपके पास कॉलम वाइज आ रहा है टोटल। अगर आप देखें तो ये कॉलम वाइज टोटल आपके पास आ गया, यानी कि ये सारे कॉलम्स हैं और नीचे इनका टोटल आ गया। और यही चीज़ अगर मैं टोटल्स पे जाके थोड़ा सा राइट साइड पे जाऊँ तो ये रो वाइज भी मेरे पास टोटल मौजूद है, समथिंग लाइक दिस। चेक करें, ये मेरे पास रो वाइज आ गया, यानी कि इस रो का पूरा एनालिसिस यहाँ पे आ गया और इस कॉलम का पूरा एनालिसिस मेरे पास यहाँ पे आ गया। So this is how you should know कि किस तरीके से आपको Excel की स्किल आती हैं। और ये वो स्किल्स हैं जो आपके पास Power BI से रिलेटेड भी होने चाहिए कि Power BI कैसे आपने यूज़ करना है और Power BI का इस्तेमाल कैसे करना है। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो इसी स्क्रीन पे मैं वापस आता हूँ। यहाँ पे आपको मैंने बड़ी डिटेल में, अगर आप codanics की वेबसाइट पे जाएँ और हमारा ये कोर्स देखें, अगर मैं शुरू से आपको दिखाऊँ codanics डॉट कॉम, इस वेबसाइट पे जाएँ। जाने के बाद अगर आप कोर्सेज़ में जाएँ, कोर्सेज़ में जाने के बाद आपके सामने यहाँ पे हमारा एक कोर्स है जिसका नाम है data analyst summer boot camp. आप इस पे जाएँ तो इसमें सारे के सारे लेक्चर्स हमने बड़ी डिटेल में आपको बताए हुए हैं कि किस तरीके से आपने कौन सी चीज़ें जो हैं वो सीखनी है। इसमें Excel, Power BI, Tableau and each and every lectures are there. तो प्रॉपर लेक्चर्स यहाँ पे दिए हुए हैं। कहने का मकसद यह है कि अगर आपने यहाँ से Excel सीख लिया और Power BI सीख लिया, दैट्स गुड. अगर नहीं सीखा तो आप यूट्यूब पे चले जाएँ। यूट्यूब पे जाने के बाद हमारा जो चैनल है जिसका नाम है codanics, आप वहाँ पे चले जाएँ, codanics. codanics पे जाने के बाद आपके सामने ये चैनल आएगा। इस चैनल पे जाने के बाद आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करें। प्लेलिस्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखें Excel. जैसे आप Excel लिखेंगे तो आपके सामने ये हमारी दो जो हैं प्लेलिस्ट आ जाएंगी, एक 38 वीडियोज़ की है, एक 84 की। आप 84 वाली को पहले देखें, फिर 38 वाली को देखें तो आपको माइक्रोसॉफ्ट Excel आ जाएगा। फिर आप यहाँ पे लिखें Power BI. जैसे आप Power BI लिखेंगे तो हमारी Power BI की ट्रेनिंग आ जाएगी यहाँ पे। ये तकरीबन 36 वीडियो पे मुश्तमिल है और इसमें एक्स्ट्रा भी वीडियोज़ अभी मैं ऐड करता जाऊँगा। तो Power BI की ट्रेनिंग आपने यहाँ से ले लेनी है। अब होता क्या है, जो Power BI software है इसके अंदर DAX बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और मैंने इसको इंस्टॉल करने का तरीका, इस पर काम करने का तरीका, ईच एंड एवरीथिंग मैंने ऑलरेडी आपको सिखा दी हुई है। ये सॉफ्टवेयर कुछ इस तरीके से नज़र आएगा आपको, ये आपके सामने अभी ओपन होगा and then you can see कि Power BI के अंदर आपको बेबहा जो है वो काम जो है वो सीखना पड़ता है। For example this is how you can see, ये है जी Power BI, और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने जो रिपोर्ट आपको सिखाई हुई है वो ये मेरी यहाँ पे पड़ी हुई है। रिपोर्ट डैशबोर्ड भी है मेरे पास और प्लॉट्स का भी डैशबोर्ड पड़ा हुआ है। तो ये आप पिछले लेक्चर्स में देख चुके हैं जो हमने रिपोर्ट बनाई थी या प्लॉट्स बनाए थे, तो ये उसका Power BI का उस तरीके से हमारे पास एक प्रोजेक्ट ओपन हो जाता है। करने की बात यह है कि Power BI के अंदर DAX का इस्तेमाल कदरे ज़्यादा है कंपैरेटिवली माइक्रोसॉफ्ट Excel के, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट Excel के अंदर कम DAX यूज़ होता है as compare to Power BI। अब जैसा कि हमने ये Power BI के अंदर ये डैशबोर्ड बनाया था अपने लास्ट लेक्चर में, आपको पता होगा। यहाँ पे अगर आप चेक करें, मैं अगर यहाँ पे जूम इन करूँ तो लेफ़्ट साइड के ऊपर यहाँ पे आपके पास एक रिपोर्ट व्यू है, फिर आपके पास एक टेबल व्यू है जहाँ पे आपका डेटा नज़र आता है, फिर आपके पास एक मॉडल व्यू है जहाँ पे आपका मॉडल नज़र आपको आता है, फिर आपके पास यहाँ पे DAX है, DAX क्यूरी व्यू। ये है वो DAX का जो क्यूरी व्यू है। यहाँ पे आप जाके DAX की क्यूरीज जो हैं वो देख सकते हैं और DAX की क्यूरी पे काम कर सकते हैं। अब अगर आप गौर करें, हमारे पास यहाँ पे को पायलट भी मौजूद है, जो माइक्रोसॉफ्ट का को पायलट एक बेसिकली एक चैट जीपीटी की तरह का है। आप अगर इसे भी यूज़ करके कोई भी क्यूरी लिखना चाहते हैं तो it can automatically provide you that DAX function या DAX क्यूरी। लेकिन अगर आप यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप इस एक जगह पे जहाँ पे टेबल व्यू है आप कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी एक डेटा उठा के उस पर कोई भी काम कर सकते हैं और उस डेटा के ऊपर आप कोई भी Functions अप्लाई करके DAX को जो है वो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, सो कहने का मकसद ये है कि आपने टेबल व्यू में यहाँ पे जाके DAX का फंक्शन यूज़ करना है। और अगर आप माइक्रोसॉफ्ट Excel की बात करें तो माइक्रोसॉफ्ट Excel में अगर आप डेटा पे जाएं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे जिसका नाम है data model, manage data model. यहाँ पे जाने के बाद इधर आप क्लिक करेंगे, अगर आपने डेटा इंपोर्ट किया तो पावर पिवट की जो एड इन है वो ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे आके पावर पिवट फॉर Excel, यहाँ पे आप बेसिकली DAX को यूज़ करेंगे। इसके अलावा अगर आपने डेटा को इंपोर्ट नहीं किया तो पावर पिवट पे क्लिक करके भी आप add, add to data model यहाँ से भी टेबल ऐड कर सकते हैं और मैनेज भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये जो डेटा था ये मेरा मॉडल में ऐड हो जाएगा। So this is how you can add that data to model. अब मैं जैसे ही इस पर क्लिक करता हूँ, क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पे कोई भी फंक्शन लिखूंगा इक्वल टू लगा के, तो वो DAX का Expression होगा। This is how you write DAX expression. कैसे हैं, कौन कौन से हैं, इस पर हम बात बाद में करते हैं, लेकिन पहले आपको बताना मकसूद था कि DAX कहाँ पे यूज़ होगा, किस तरीके से यूज़ होगा। ठीक है, अब आपको समझ आ गई कि DAX के Pre-requisite क्या क्या हैं और DAX को सीखने के लिए आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। यहाँ तक क्लियर हो गया? अगर क्लियर हो गया कि DAX के Pre-requisite क्या हैं तो please write down in the comment section. और अगर आपने लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया और सब्सक्राइब नहीं किया हो हमारे यूट्यूब चैनल को, please do it now. It will help us to bring more videos towards you.